नमस्कार, फीफा वर्ल्ड कप में कल चार मुकाबले खेले गए, ग्रुप जी में दो और ग्रुप एच में दो मुकाबले। तो ग्रुप जी में जो मुकाबले हुए उसमें स्विट्जरलैंड ने कैमरून को एक शून्य से पराजित किया। अड़तालीसवें मिनट में एम्बोलो ने गोल किया जो कि कैमरून मूल के हैं लेकिन स्विट्जरलैंड की तरफ से खेल रहे थे। तो इस तरह से स्विट्जरलैंड को पूरे तीन अंक हासिल हुए, प्लस वन का गोल डिफरेंस दूसरे स्थान पर है। वहीं दूसरे मुकाबले की बात करें ग्रुप जी में तो ब्राजील ने सर्बिया को दो शून्य से पराजित किया। पहले हाफ तक दोनों टीमें शून्य शून्य की बराबरी पर थी, लेकिन बासठवें और तिहत्तरवें मिनट में ब्राजील ने गोल करके मैच को दो शून्य से जीत लिया। तो इस तरह से अगर हम ग्रुप जी की स्थिति देखें तो ब्राजील और स्विट्जरलैंड ने अपने अपने मुकाबले जीतकर पूरे तीन तीन अंक हासिल किए। कैमरून और सर्बिया को अभी अपना खाता खोलना है। अट्ठाईस नवंबर को इनका दूसरे लेग का मुकाबला होगा। कैमरून का मुकाबला सर्बिया के साथ होगा और ब्राजील का मुकाबला स्विट्जरलैंड से होगा। वहीं अगर हम ग्रुप एच की बात करें तो ग्रुप एच में उरुग्वे का मुकाबला साउथ कोरिया से था। दोनों टीमों ने बहुत अच्छा खेला। उरुग्वे ने दो बार तो गोल पोस्ट में मारी गेंद, साउथ कोरिया को भी बहुत सारे चांस मिले, लेकिन ये अंत में मुकाबला शून्य शून्य की बराबरी पर छूटा। वहीं पोर्चुगल की बात करें घाना के मैच में तो पोर्चुगल और घाना के बीच में हाफ टाइम तक स्कोर शून्य शून्य था, लेकिन उसके बाद रोनाल्डो ने पैंसठवें मिनट में पेनल्टी से एक शून्य की बढ़त दिलाई। उसके बाद तिहत्तरवें मिनट में घाना ने स्कोर की बराबरी की, लेकिन फिर पोर्चुगल ने अठहत्तर और अस्सी मिनट में फेलिक्स और लियाओ के गोल से तीन एक की बढ़त बना ली। घाना ने नवासीवें मिनट में स्कोर को जो है वो तीन दो किया, लेकिन अंत में इस मुकाबले को पोर्चुगल ने तीन दो से जीत लिया। तो अगर ग्रुप की बात करें तो पोर्चुगल तीन अंक के साथ पहले स्थान पर बना हुआ है, साउथ कोरिया और उरुग्वे का एक एक अंक है और घाना ने अभी अपना खाता नहीं खोला है। साउथ कोरिया का मुकाबला घाना से होगा अट्ठाईस नवंबर को, वहीं वो उरुग्वे है उसका मुकाबला पोर्चुगल के साथ होगा। अगर हम आज के मुकाबलों की बात करें तो आज ग्रुप ए और बी में मुकाबले होने हैं। ग्रुप ए की बात करें तो आज कतर का मुकाबला सेनेगल से होगा शाम साढ़े छह बजे, वहीं नेदरलैंड का मुकाबला इक्वाडोर से होगा रात साढ़े नौ बजे। अगर ग्रुप बी की बात करें तो यूएस का मुकाबला इंग्लैंड के साथ होगा रात साढ़े बारह बजे और वेल्स का मुकाबला ईरान के साथ होगा दोपहर साढ़े तीन बजे।